आइए बेटा, अब हमें ना इसको क्वेश्चंस को समझते हैं कि क्वेश्चन कैसे करते हैं, उसको समझिएगा ध्यान से। बेटे आपको रिप्रेजेंट करना है, विजुलाइज करना है इस नंबर को। इस नंबर को आपने विजुलाइजेशन करना है तो आप कैसे करेंगे मेरे बेटा? पहले तो आप ये समझो कि ये जो नंबर है 5.8, ये किसके बीच में आएगा। तो मेरे बच्चे सबसे पहले आपके पास एक नंबर लाइन है, ये नंबर लाइन आपने लिखा 1 2 3 4 5 6 7 8। तो मेरे बच्चे आपको पता लग पा रहा है कि ये जो नंबर लाइन है, इस नंबर लाइन के अंदर आपका ये जो फर्स्ट नंबर है 5.8, ये कहाँ लोकेट करेगा? ये लोकेट करेगा मेरे बच्चे इन दो नंबर्स के बीच में। तो मैग्निफिकेशन क्या कहता है कि पहले आप इन दोनों को मैग्नीफाइड करो। तो बच्चे मैंने क्या करा, इसको और मैग्नीफाइड करा, यहाँ क्या लिखा 5 और ये आपका क्या नंबर हो गया 6। बेटे आपने पीछे वीडियो में एक लॉजिक सीख चुके थे कि क्या लॉजिक था कि भाई हम जो डी निकालते थे वो क्या करते थे, S minus R N plus one. तो हमें यहाँ एन चाहिए था 10 नंबर्स का। बेटे ये जो चीज़ होता है, कुछ बच्चे समझ गए होंगे कि हमारा कोई भी लॉजिक होता है वो क्या करता है, जैसे कि हमने एक नंबर लिया था 1 और 2, इसके बीच में जो लॉजिक क्या करता है कि इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है 1, और बेसिकली हमें नंबर क्या चाहिए थे, 10 नंबर चाहिए, तो एन क्या हो जाता था 9 और ये 1, क्योंकि 9 ही नंबर निकाल सकते हैं, 10वां नंबर तो 2 होगा, तो ये 1 upon ten equal to zero point one. तो मेरे बच्चे लॉजिकली ये समझ में आता है कि जो भी वैल्यूज़ आप निकालेंगे, जैसे 1 और 2 के बीच में जो भी नंबर्स आपके निकलते हैं तो वो क्या निकलते हैं 1.1, 1.2। तो ये लॉजिक पता लग जाता है कि भैया ये जो चीज़ आ रही है ना आपकी 0.1, 0.2, 0.3 फर्दर साइड हो जाएंगे। बात समझ रहे हैं? तो सर यहाँ तक मतलब ये समझ में आया कि यहाँ पर अगर मैं करूँगा तो ये क्या आ जाएगा 5.1, 5.2, 5.3, 5.4, 5.5, 5.6, 5.7, 5.8 एंड 5.9। ठीक है, तो मेरे बेटे आपके पास फर्स्ट डिजिट का जो नंबर था यानी कि 5.8, ये 5.8 यहाँ पे आ जाता है आपका। अब जो 5.8 के बाद अगला नंबर है वो क्या है 9, तो तो 5.89 यानी कि यहाँ पर नंबर नजर आता है 5.8 कि ये इन दोनों के बीच में रहेगा। अगर नंबर को और बढ़ाते हैं तो नंबर बनता है 5.89। ये कहाँ मिलेगा मेरे बच्चे? ये मिलेगा इन दोनों के बीच में। क्लैरिटी आ रही है। फिर मैग्निफिकेशन से इसको और फर्दर करा गया, तो ये फर्दर करने के बाद ये क्या बना इन दोनों के बीच में, तो 5.8 और 5.9 के बीच में। लॉजिक क्या कह रहा है कि 0.1 ऐड करते चले जाएंगे, तो 0 पॉइंट, अब इसमें पॉइंट ऐड करेंगे तो क्या बनेगा ये मेरे बच्चे, 5.81, 5.82, 5.83, 5.84, 5.85, 5.86, 5.87, 5.88, then 5.89। तो अब ये जो नंबर है इन नंबर के बीच में मिल गया था। अब इसका जो फर्दर नंबर था वो क्या था? वो नंबर था 5.895। समझ रहे हैं मेरी बात को मेरे बच्चे? अब ये मुझे बताओ कि 5.89 तो 895 ये कहाँ मिलेगा आपका? ये नंबर आपके पास इन दोनों के बीच में चला गया, क्योंकि देखो ध्यान से 8 9 तक तो ये आ गया मेरे बेटे, और इसके बाद ही 5 आएगा, तो यानी कि मुझे और फर्दर डिवाइड करना पड़ेगा। तो और मैग्निफिकेशन से इसको करा, तो अब इन दोनों के बीच को सॉल्व करेंगे तो ये 5.89 और ये कितना है 5.9। अब ये क्या बनेगा मेरे बच्चे, वही बेसिक रूल, तो 5.891, ठीक है मेरे बच्चे, 5.892, 5.893, 5.894, 5.895, 5.896, 5.897, then 5.898, then 5.899। ये आपका नेक्स्ट नंबर आ जाएगा। बात समझ रहे हैं? अब मेरे बेटे आपने क्या चीज़ समझनी है, आपने समझना है कि किस तरीके से वो चीज़ निकल के आएगी। तो अब ये जो नंबर निकल के आया, ये जो नंबर है वो नंबर क्या बना, वो नंबर बना आपका 5.95। तो मेरे बेटा ये जो नंबर है ये आपको यहाँ पर मिल गया। ये मैग्निफिकेशन ग्लास से इसको आपने देख लिया कि भाई ये जो नंबर है ये नंबर इस तरीके से यहाँ मैग्नीफाइड हो गया। तो मेरे बेटे इन दोनों के बीच में देन इन दोनों के बीच में, देन इन दोनों के बीच में, ठीक है। ये जो नंबर है ये नंबर आपका लोकेट पॉइंट निकल के आ गया। इस तरीके से आप अपने नंबर लाइंस पर इसको पॉइंट आउट कर सकते हैं, ठीक है बच्चे। अब हम देखते हैं कुछ फर्दर क्वेश्चंस। ये देखो मेरे बच्चे, आपकी बुक्स में दे रखा है एग्जाम्पल नंबर 11, इसको सॉल्व करते हैं। मेरे बेटे की क्या कह रहा है, कह रहा है कि विजुअलाइज करना है the representation of 5.37 on the number line up to 5 decimals places, that is 5 3 7 7 7 7। अब मेरे बच्चे ये तो क्या था, नॉन टर्मिनेटिंग नंबर था ना, तो उसने ये बताया कि यहाँ तक नंबर लाइन आप दिखा दो। तो आपको तो पता ही है मेरे बच्चे, आप क्या करेंगे, सबसे पहले आप ये देखेंगे कि नंबर क्या है, 5.3 है, तो आपका एक सिंपल नंबर लाइन क्या हो गया, ये हो गया मेरे बच्चे 0 minus one minus two one two three four five six seven. तो मेरे बच्चे 5.3, तो ये जो नंबर है फर्स्ट नंबर, ये जो 5.3 है वो इन दोनों नंबर के बीच में होगा। क्लैरिटी आ रही है। अब इन दोनों बीच के होगा तो फिर आपको एक नंबर लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी। Then number line is 5 and 6, तो ये जो नंबर निकल के आएंगे क्या आएंगे, 5.1, 5.2, 5.3, 5.4, 5.5, 5.6, 5.7, 5.8, 5.9। अब ये जो नंबर है ये नंबर बन के क्या हो जाता है, ये नंबर हो जाता है 5.37। तो मेरे बच्चे 5.37, तो ये नंबर तो कहाँ मिलेगा, इन दोनों के बीच में, ठीक है। अब उसको और फर्दर करो, तो ये फर्दर और करा मेरे बच्चे, क्योंकि नेक्स्ट नंबर फिर 7 है, तो 5.3 से लेके 5.4 तक, तो ये मेरे बच्चे क्या बनेगा, 5.31, 5.32, 5.33, 5.34, 5.35, 5.36, 5.37, 5.38, 5.39, ये आपका 39। क्लैरिटी हो गई। अब ये जो नंबर है 377, तो ये कहाँ मिला आपको, ये मिला सर 5.377। तो 377 ये कहाँ मिलेगा बच्चे, इन दोनों के बीच में मिलेगा, मिलेगा नहीं मिलेगा, तो ये आ जाएगा 5.377।
अब आपको और फर्दर नंबर निकालने पड़ेंगे इन दोनों के बीच में, क्योंकि ये नंबर इन दोनों के बीच में मिलेगा। तो आपने ये नंबर निकालना है तो आपने फिर एक नंबर लाइन खींचनी है कि सर ये तो इसके बीच में मिलेगा, तो नंबर लाइन क्या हो जाएगी, 5.37 से लेके 5.38 तक। क्लैरिटी हो रही है मेरे बच्चे? तो ये क्या नंबर निकलेगा, 5.371, 5.372, 5.373, 5.374, 5.375, 5.376, 5.377, 5.378, 5.379, ये नंबर आ गया। अब मेरे बेटे आप ये देखो कि ये जो फर्दर नंबर है, ये नंबर तो यहाँ मिल गया, ठीक है। अब इसके साथ एक और सेवन है, तो यानी कि 5.3777 ये इन दोनों के बीच में मिलेगा। फिर फर्दर लाइन खींच देते हैं, लो बेटा ये लो फर्दर लाइन, ये आपकी फर्दर लाइन आ गई, ये इन दोनों के बीच में आएगा। अब बड़े ध्यान से समझना, ये क्या हो जाएगा 5.3777 और ये क्या हो गया 5.378, ठीक है। अब बड़े ध्यान से समझो, ये नंबर क्या निकल के आएगा 5.37 377, ये 37 है, ये नंबर नहीं है, यहाँ पर ही मैं आपको इसको ठीक कर देता हूँ। ये जो नंबर है 5.37 है, हाँ, तो आपके पास क्या नंबर बन गया अब, आपके पास नंबर बन गया 3771, ठीक है मेरे बेटा। तो ये क्या नंबर आएगा 5.3772, ये क्या आएगा 5.3773, ये क्या आएगा 5.73774, ये क्या आएगा 5.3775, ये क्या आएगा मेरे बच्चे 5.3776, ये क्या आएगा मेरे बच्चे 5.73777, ये क्या आएगा मेरे बच्चे 5.3778, ये क्या आएगा मेरे बच्चे 5.3779, देन ये नंबर आ जाएगा। अब बड़े ध्यान से सुनो, अब ये जो नंबर है ये फर्दर फिर बड़ा हो गया, ये तो नंबर यहाँ मिल गया। अब इसके अलावा एक नंबर और है, ये देखो ध्यान से कितने सेवन है, फोर सेवन है ना सर, ये कहाँ मिलेगा, ये मेरे बच्चे मिलेगा आपको इन दोनों के बीच में 5.377777, ये नंबर इन दोनों के बीच में मिलेगा। अब फिर इसकी नंबर लाइन बनानी पड़ेगी, चलिए कोई बात नहीं।
ये आपने नंबर लाइन बना दी। तो नंबर लाइन क्या बनेगी यहाँ पे? Five point three seven seven seven. अब यहाँ से चलेगा मेरे बच्चे five point three seven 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 one, five point three seven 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 two, five point three seven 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 three, five point three seven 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 four, फिर आएगा मेरे बच्चे five point three seven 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 five, five point three seven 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 six, ये आएगा five point three seven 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 then seven, ये आएगा मेरे बच्चे five point three seven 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 eight, ये आएगा मेरे बच्चे five point three seven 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 nine, ये क्या आएगा मेरे बच्चे five point three seven seven eight, ये ये नंबर आ गया। तो मेरे बच्चे आपने ये नंबर जो है लोकेट कर लिया। ये लोकेट नंबर कहाँ हुआ, यहाँ जाके लोकेट हो गया। ये आपका क्या बन गया, ये आपका P, यानी कि ये लोकेट नंबर आपने करना था, ये आप लोकेट कर गए। बात समझ में आ गई। इस तरीके से आप ये लोकेट कर सकते हैं। इस तरीके से आप इन नंबर लाइंस को बना के आप इनको सॉल्व आउट कर सकते हैं। बात समझ में आ गई। अब देखिए मेरे बच्चे आगे एक एग्जाम्पल और देखिए मेरे बच्चे, कह रहा है कि इसको आपने नंबर को लोकेट करना है, इस नंबर को लोकेट कर लेते हैं। ये नंबर क्या है मेरे बच्चे, ध्यान से देखो 3.7। तो बच्चे आपके पास ये नंबर क्या है, minus two minus one zero one two three four five. तो पहले मुझे बताओ ये नंबर क्या है, 3.7। तो ये 3.7 तो इन दोनों के बीच में मिलेगा। अब नेक्स्ट नंबर क्या है, 3.76। तो भैया 3.76 तो इन दोनों के बीच में जाके मिलेगा, सही है जी। अब 3.76 के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, 3 से लेके 4 तक के नंबर लोकेट करने पड़ेंगे। तो नंबर क्या हो जाएगा, 3 point number one, three point two, three point sorry three point हाँ three point one, three point two, three point three, three point four, three point five, three point six, three point seven, three point eight, three point nine, ये आ गया आपका 4। अब ये नंबर हो गया। अब ये नंबर और बढ़ा दिया, उन्होंने कहा कि नंबर ढूंढो, तो नंबर 3.76 ये मिलेगा भैया इन दोनों के बीच में। फिर आपको उसको मैग्नीफाइड बड़ा करना पड़ेगा, लो जी बड़ा कर दिया आपने, ये करा 3.7, तो यहाँ गया 3.71, 3.72, 3.73, Three point seven four, three point seven five, three point seven six, three point seven seven, three point seven eight, three point seven nine, ये क्या आ गया? थ्री पॉइंट एट आ गया। अब ये नंबर तो आ गया। अब ये जो नंबर था ये क्या है? Three point six five. Sir ji three point seven six five, ये तो यहाँ चला गया ना, बात समझ रहे हैं। इनके बीच में फिर आपको नंबर निकालना पड़ेगा, तो देन फिर नंबर लाइन बनानी पड़ेगी। ये नंबर लाइन अब इन दोनों के बीच में होगी। नंबर लाइन क्या हो जाएगी? थ्री पॉइंट सेवन सिक्स, तो three point seven six one, three point seven six two, three point seven six three, three point seven six four, three point seven six five, three point seven six six, three point seven six seven, three point seven six eight, three point seven six nine, और ये क्या आ जाएगा? थ्री पॉइंट सेवन सेवन। अब आपका जो नंबर है वो क्या है? थ्री पॉइंट सिक्स फाइव। ये मेरे बच्चे आपका नंबर मिल गया, ये आपको नंबर मिल गया, मैग्निफिकेशन कर लिया आपने उसको, तो ये आपका नंबर पॉइंट निकल के आ गया। इस तरीके से आप नंबर फाइंड कर सकते हैं। चलिए मेरे बच्चे एक और क्वेश्चन देखते हैं आपका। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है कि फिर विजुअलाइज करो किसको, 4.26 बार को, अप टू कितने डेसिमल तक? भैया जी 4 डेसिमल तक। तो 4 डेसिमल तक आपका क्या नंबर हो जाएगा? 1.2626, ये नंबर बन गया जी। बात समझ रहे हैं? तो भैया सबसे पहले देखो फाइव पॉइंट फोर पॉइंट टू है, तो 4.2 कहाँ जाएगा? पहले आपने एक नंबर लाइन खींची, minus two minus one zero one two three four five, आपने कहा जी 4.2 तो यहाँ मिलेगा, ठीक है। अब 4.2 के लिए आपने फिर आपने एक नंबर लाइन खींची, आपने ये नंबर लाइन बना दी, ये 4 हो गया, ये 5 हो गया, ये क्या आ गया? 4.1, 4.2, 4.3, 4.4, 4.5, 4.6, 4.7, 4.8, 4.9। अब ये जो नंबर 4.2 है वो तो यहाँ आ गया। नेक्स्ट नंबर क्या था? 4.26, सही है जी, 4.26 तो इन दोनों के बीच में मिलेगा, 4.26। अब इन दोनों के बीच के लिए एक नंबर लाइन ड्रॉ करो, लो जी नंबर लाइन ड्रॉ कर दी, 4.2, अब ये आ जाएगा 4.21, 4.22, 4.23, 4.24, 4.
Four point two five, four point two six, four point two seven, four point two eight, four point two nine, ये कितना आ गया? फोर पॉइंट थ्री। अब ये फोर पॉइंट टू सिक्स तो यहाँ मिल गया। अब नेक्स्ट नंबर क्या है? फोर पॉइंट टू सिक्स टू, तो सिक्स टू कहाँ मिलेगा मेरे बच्चे? वो तो यहाँ मिलेगा। अब इन दोनों के बीच के नंबर के लिए आपको नंबर लाइन बनानी पड़ेगी। देन फिर नंबर लाइन बनाई आपने, कौन सी नंबर लाइन? ये नंबर लाइन गई आपकी फोर पॉइंट टू सिक्स से, तो ये क्या बना? Four point two six one, four point two six two, four point two six three, four point two six four, four point two six five, four point two six six, four point two six seven, four point two six eight, four point two six nine. Then last number क्या हो गया आपका? Four point two seven. Now ये नंबर भी मिल गया। ये नंबर कहाँ है? ये रहा आपका नंबर। अब हमें ये नंबर चाहिए था। हमारा जो नंबर है वो क्या है? Four point two six two six. तो भैया वो तो नंबर यहाँ मिलेगा, टू सिक्स टू सिक्स इन दोनों के बीच में। तो सही है जी, आप फिर एक नंबर लाइन बना लो। लो जी नंबर लाइन बन गई आपकी। ये आ गया फोर पॉइंट टू सिक्स टू। यहाँ पे क्या नंबर निकला? Four point two six two one, four point two six two two, four point two six two three, four point two six two four, four point two six two five, four point two six two six, four point two six two seven, four point two six two eight, four point two six two nine और ये नंबर क्या बना? फोर पॉइंट टू सिक्स थ्री। तो मेरे बच्चे आपका ये जो नंबर है, ये नंबर कहाँ है? सर जी ये नंबर ये रहा आपका, मैग्निफिकेशन से ये मिल गया पॉइंट आपको, आपने इसे फाइंड आउट कर लिया। बात समझ में आ गई बेटा? इस तरीके से आप इस एक्सरसाइज को कर सकते हैं। करिए बच्चे।